दुर्ग के गंजपारा कॉंप्लेक्स की दो दुकानों में रविवार की अल सुभा भीशन आग लग गई जिसका पता सुभा छे बजे लगा जिसके बाद आगजनी की सूचना अगनिशमन विभाग पुलिस को दी गई अगनिशमन दल ने मौके पर पहुँचकर लगभग 29 गाड़ियों की मदद से आग पर काबू पाया विथाल आग लगने का कारण इस पश्ट नहीं हो पाया है दुर्गे के गंजपारक कॉंप्लेक्स में आज तड़के भीजन आग लग गई आग पहले एक इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की दुकान पर लगी जिसने धीरे धीरे अपने आजपास की दो दुकानों को चपेट में ले लिया वहीं किसी ने आग की लप्टे उटते देखी तो ततकाल पुलिस को सूचना दी जिसके बाद मौके पर अगनी शमन दस्ते को भेजा गया वहीं पहुंसते ही दस्ते ने आग बुझाना प्रारंब किया लेकिन घंटों तक आग पर काबू नहीं पाया जा सका है आग इतनी भीशन थी कि इसे बुझाने के लिए जवानों को कड़ी मशक्कत करना पड़ा जानकारी के अनुसार बताया गया है कि यह आग करीब सुबह तीन बजे लगी जहां आग बुझाने के लिए अब तक 29 फायर बिग्रेट गाड़ी और 36 जबबा फोम का उप्योग किया गया मिली जानकारी के अनुसार इलेक्टिकल सहीद इस पेर स्पार्स की दुकान में जोलन शिल परदार्थ रखे हुए थे यही वज़ा है कि आग ने भीशन रूप धारन कर लिया इस आग जनी से लाकों के नुक्सान का आकलन किया जा रहा है आ सका है लेकिन शौर्ट सर्किट से आग लगने का अनुमान लगाया जा रहा है मौके पर अगनी शमन दस्ते के अलावा SDRF और पुलिस के जवान मौजूद हैं इनकी उपस्तिती में आग पर काबू पाने का प्रयास किया जा रहा है इस अफसर पर पहुँचे महापर और दमकल कर्मी ने अपनी प्रतिक्रिया दी लेकि आग सुबह जब केसी बने चार बजे चार बजे पता चला अगनी शमन दल यहां पर तुरंत आके अपने कार्यों में लग गया यहां पर दुकान नंबर 9 और 10 इंडस्ट्रेड में यहां पर आग लगी है और सुबह से ही पुरा जिला प्रशासन एलेट है मानी विध लेकिन पूरी तरीके से जब कंट्रोल होगा उसके कारणों का अपने अपता चलिया है इस चार बचकर पंदर मिनिट लेगे जैसे साहरन दजा हमने 16-30 गाड़ी आए है है फट शेकंड में संतावन पचास है बश्गावाद 208 बश्गावाद मतब 25-24 बश्गावाद 16-30 चार गाड़ी है हमने जब पहुचे तो मतब 50 पसिशदा आख था हम लोग को क्राम करते करते 120 पसिशदा उखे एक तो कुल मिना के कितनी गाड़ी यहां तक पहुचे थे हमारे गाड़ी आए यहां पे चार ग पानी लगा है और अच्छा अभी क्या कंडिशन अभी तो खतम होगे त्रीक वह मतब इस्टिम का आँ है और आग कहीं भी नहीं है तक तो वाग फूरा खतम होगे इस्टिम है इस्टिम है तरीक ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए दूर्ग से नसीम फारुकी की